Hey guys welcome back to MYWORLD और आज हमारे घर में जैसे कि गोंधली गोंधड़ है, देवी का जागरण है, जो कि मैं आपको आगे सब कुछ बताऊंगी, इसकी जो इन्फॉर्मेशन है। तो आप देख सकते हैं हमने डेढ़ सौ लोगों को खाना खाने के लिए बुलाया था रात को जो कार्यक्रम है उसके लिए। और यहाँ खाना बनाना चालू है, जैसे कि भोग के लिए ये आप देख सकते हैं रवे का बनाया जा रहा है, सूजी का और दाल और चावल। तो इस तरीके के ये जो लोग हैं हेल्प कर रहे हैं, बच्चे भी आए थे, उन्हें भी मैंने नाश्ता चाय पानी सब कुछ दिया और फिर ये काम पर लग गए। और इसी तरीके से ये बच्चे हैं बहुत ही हेल्प किया हमें। और बाकी का जो है हम देखते हैं और आपको बताते हैं। और लोग भी आगे आपको देखने को मिलेगा कि लोग भी खाने के लिए आएंगे और उसके बाद जो है पूजा होगी। और ये जो गोंधली का कार्यक्रम है वो मैंने पहले ही चार वीडियो डाल दिए हैं, वो आप देख सकते हैं कि किस तरीके का कार्यक्रम हुआ था। तो यहाँ सिर्फ यही है कि किस तरीके की तैयारी चल रही थी और हम गोंधली लोगों के क्या होता है सब कुछ अब मैं आपको बताती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गोंधली लोगों के बारे में बताती हूँ। तो कहानी यह है कि गोंधल नाम के नाम से जाने जाने वाला नृत्य रूप तब बनाया गया था जब योद्धा ऋषि परशुराम ने राक्षस बेटासुर को मारकर उसका सिर काट दिया था। उसके सिर की नसों को उसके मुकुट में सिल दिया था और उसे एक संगीत वाद्य यंत्र बनाया था। इस भयानक वाद्य यंत्र को बजाते हुए परशुराम ने अपनी माँ देवी का देवी रेणुका की स्तुति में गड़गड़ाहट खतरनाक लय में नृत्य किया। परशुराम के नृत्य को गोंधळ कहा जाता है। आज भी गोंधळ देवी रेणुका भवानी या अम्बा को प्रसन्न करने के लिए एक अनुष्ठानिक लोक नृत्य के रूप में किया जाता है। जैसे कि मनुष्य ने स्वयं को अभिव्यक्त करने के लिए विकास के प्रथम चरण से ही नृत्य और संगीत को अपनाया है। इसी तरह सभी लोक कलाएं तब अस्तित्व में आई जब मानव सभ्यताओं ने अलौकिक शक्तियों को प्रसन्न करना शुरू किया। इसके बाद कृषि संस्कृति के आगमन के साथ हमने देव देवताओं के लिए अनुष्ठानिक नृत्यों की परंपरा शुरू की, जो हमारे घरों की रक्षा करेंगे और खेतों की देखभाल करेंगे। शादी या धागा समारोह से पहले गोंधली जनजाति के पुरुष और सद, महिला सदस्यों, जिन्हें वाघ्या मुरली के नाम से भी जाना जाता है, तो वो लोग जागरण गोंधल स्थापित करने और नृत्य से भरी रात से बुरी नज़र से बचाने के लिए किया जाता है संगीत और विद्या के साथ। तो सुखाग्रस्त गांव या शहर संकटों और संघर्षों से घिरे हुए हैं और देवी देवताओं का आह्वान करने के लिए यात्रा करने के वाले सैनिकों को भी बुलाते हैं ताकि आशा का संचार हो सके और उनकी दुर्दशा से राहत मिल सके। एक विशिष्ट प्रदर्शन में गोंधली नेता की तेज़ आवाज़ देवी को अपने भीतर के योद्धा को जगाने के लिए पुकारती है और समाज में व्याप्त बुराई को नष्ट करने का आह्वान करती है। शक्तिशाली स्वरों में वह देवी देवताओं को गोंधळ में आमंत्रित करती है। ऐसा प्रतीत होता है कि वे समुदाय के चारों ओर एक सुरक्षा कवच बना रहे हैं और धीरे धीरे सभी को अचेतन स्थिति में डाल रहे हैं। गोंधळ मांडला ग अंबे गोंधळाला ये, गोंधळ मांडला भवानी गोंधळाला ये। ऐसे ही एक लोकप्रिय गोंधळ में नेता देवी के उग्र अवतार को जगाने के लिए एक ऊंची आवाज़ में गाते हैं। आई भवानी तुझ्या कृपेने तरसली भक्ताला, जैसे कि हे माँ भवानी अपने भक्तों को बचाओ और उनसे आए संकट को दूर करने का आह्वान करते हैं गाँव वाले। एक अन्य गीत में गोंधळी चिल्लाते हैं, अंबेचे गोंधळी आम्ही अंबेचे गोंधळी, मतलब हम गोंधळ देवी का अम्बा के हैं। उदय ग अंबे उदे, उदे ग अंबे उदे, जय अम्बा देवी, इस तरह का। तो मराठवाड़ा क्षेत्र में काफ़ी हद तक प्रदर्शन किया जाता है। गोंधळी जनजातियाँ भी इन भागों के आसपास से आती है। कदम्बराई देवी भवानी की पूजा करते हैं, जिनकी सीट उस्मानाबाद जिले से तुलजापुर में है, जबकि रेणुकाई संप्रदाय नांदेड़ में माहूर की देवी रेणुका के गीत गाते हैं। वाघ्या मुरली एक हाथ में झांझ जैसा वाद्य घटी पकड़े हुए चारों तरफ से घिरे होते हैं, गोलाकार रूप में एक साथ नृत्य करते हैं। संबल लकड़ी के ड्रामों की एक जोड़ी होती है, जिसमें दो छड़ियों से बजाया जाता है, जिसे कुछ अन्य लोगों के कंधों पर फेंका जाता है। यह संगीतकार की जांघ पर टीका होता है और ऊंची ऊंची टन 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 ध्वनि पैदा करते हैं, जो कि कभी परशुराम के वाद्य से निकलती थी। शिवाजी महाराज के शासनकाल से बहुत पहले, पेशवाई से सदियों से पहले गोंधली एक व्यापक रूप से सम्मानित समूह थे, जिन्हें स्वयं शासकों द्वारा अनुष्ठान के लिए आमंत्रित किया जाता था। तो उनके बारे में कहा जाता था कि वे राजनीतिक और अर्थशास्त्र के जानकार थे और अक्सर सामाजिक सरोकारों के बारे में गाते थे, अपने गीतों के माध्यम से सामाजिक संदेश फैलाते थे, जैसे कि अपने बड़ों के प्रति सम्मान और अपने परिवार की भलाई के लिए समर्पण। और बड़े दर्शकों के सामने प्रदर्शन के लिए जाने के बावजूद गोंधळ हमेशा एक सामुदायिक नृत्य रहा है या देवी के लिए एक छोटी सी पूजा के साथ एक अनुष्ठान प्रदर्शन रहा है, जो मुख्य रूप से मनोरंजन के लिए लोक कला रूपों के विपरीत है। जैसे कि अपने माथे पर हल्दी लगाकर वाघ्या मुरली गोंधली के छंदों पर पीछे मुड़ी हुई मुद्रा के नृत्य करते हैं और राक्षसों पर देवी की जीत का वर्णन करते हैं। और गोंधळ का उद्देश्य यही है कि परमात्मा को पृथ्वी पर उतरने और मानव आत्मा को सभी भ्रष्टाचार और बुराइयों से मुक्त करने की अनुमति देना है। तो इसीलिए हमने गोंधळ रखा था कि बुरी जो है बुराइयों से हम बचे रहे, अच्छा हो, हमारा गांव अच्छा रहे, हमारा घर अच्छा रहे, इसलिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आने वाले ऐसे वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye bye.